कवर्धा जिला के चार भाटा ग्राम में अंगन बाड़ी भवन का सही रूप से निर्मार नहीं किया गया था आधा धाचा बना कर बीच में ही छोड़ दिया गया था जिस पर मैंने 2019 में एक विडियो बनाई थी विडियो में मैंने यहां का आगन बाड़ी कार्यकरता उनका सहयोगी से बात की थी पहले मैं समुदाइक दोमन में पढ़ाती थी और वहां बच्चों को भी परसानी होती थी वो बहुत छोटा भी था और उपर से भी सी पेज़वे गेरा हो रही थी तो रखने में समार रखने में भी तकलिफ हो रही थी और बच्चों को पढ़ाने में भी बैठने उठने में भी खुला महाल नहीं था क्योंके माधियम से यहां के SDM को समस्या से आउगत कराया गया उसके बाद SDM को आवेदन दिया गया जिसके तीन महेने बाद काम फिर ठीक तरह से शुरू कर आगनबाडी भवन बनाया गया इस वीडियो पर बदलाव लाने में मुझे लगभग एक साल वक्त लगा जैसे कि पढ़ले आगनबडी भौन नहीं था यहां पर मिन्यागनबडी भौन नहीं था और यह 2017 में पास हो गया है फिर बनना इस्टार्ट वाद दो महने तक कारे चला उसके बाद फिर काम बन एक साल से तो फिर सब गावाले और मैं भी साथ में साथ में आप वीडियो बनाने आएं उसके बाद अपन मुझे हैं सब्सक्राइब निकली गए कि काम बनना इसाब शाल करें आसे करें अवेजन देनेक बाद तीन मेनेक बाद काम इस्टार्ट यहां सुरू हो गया है अब भौन जिए बढ़ियो बन गया है अच्छा लगा है गावालों को भून और बच्चे भी आतने अच्छे से एक साल ली अधूरा रही से आगानवाडी है आओ दीना दी दिल बलाएं तो पोट्टो करीश पोट्टो करके फिर सब्सक्राइब जन्मीर जूरके आओ बस्ता रहें बड़े सहाव में बड़े सहाब में लेखे दू महीं अगबात आई वांगानवाडी अधूरा रही तेना पूरा होई सेवाई सबे जन्मी जूर के और कामला करें आप वीडियो बनाने के लिए आई थी और गाहों के सभी लोग मिलकर अच्छे बड़े में कितने बच्चे हैं चोवीज बच्चे हैं तीन से च्छे वार्ष में में करता हूं मेरे पात सहाई का नहीं है हाँ भी मैं सारा काम करती हूं के लिए मैं एस्डेम का इंटर भी नहीं ले पाई क्यूंकि अभी उनका यहां से ट्रांसफर हो चुका है लेकिन मैं और मेरा सामुदाय उनको धन्यामाद चाहती हूं आप मेरे विडियो को लाइब कर सेयर करें ताकि मैं ऐसे ही अपने सामुदाय के लोगों को मदद करती रहूं मैं दिना गनवीर ग्राम चार भांटा बुलाक पंडरिया जिलकावर्धा चतीजगार इंडिया अनहट के लिए